दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे SBI के एक शानदार स्कीम के बारे में, जिसमें आप सिर्फ एक बार पचास हज़ार रुपये जमा करके अपने लिए डेढ़ करोड़ रुपए तक का बहुत अच्छा फंड बना सकते हैं। अगर आप अपने बच्चे के फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करने का प्लान बना रहे हैं और आपको कोई ऐसी स्कीम की तलाश है जहां आपको सिर्फ एक बार पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, तो SBI mutual fund के इस स्कीम में आप एक बार पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके डेढ़ करोड़ रुपए तक का फंड बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, डेढ़ करोड़ तक का। अगर आपको आने वाले कुछ सालों बाद एक बहुत बड़े फंड की ज़रूरत पड़ने वाली है, जैसे कि बच्चों की शादी करनी है या फिर हायर एजुकेशन दिलवानी है, जिसमें एक साथ ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए आप अभी से किसी अच्छे mutualfund स्कीम में सिर्फ एक बार कुछ पैसा lumpsum invest करते हैं तो जब तक आपके बच्चे बड़े होंगे उनके लिए आपके पास एक बड़ा फंड तैयार होगा और आप उनके सारी ज़रूरतों को आराम से पूरा कर सकेंगे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में SBI के इस स्कीम के बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे और इसी के साथ कैलकुलेट भी करेंगे कि कैसे आपको इस स्कीम में सिर्फ एक बार पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके डेढ़ करोड़ रुपए तक का फंड बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं SBI mutual fund scheme के डिटेल में, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, SBI mutual fund की जिस स्कीम की हम बात कर रहे हैं उसके उसने पिछले एक साल का जो रिटर्न है वो 41.88% का रिटर्न है।
और अगर हम लास्ट दो साल की बात करें तो इस फंड ने पिछले दो साल में बत्तीस पॉइंट छिहत्तर परसेंट का एनुअल रिटर्न दिया है। और इस स्कीम ने सिंस इंसेप्शन यानी कि जब से यह फंड लॉन्च हुआ है तब से लेकर अभी तक लगातार चौवालीस पॉइंट फिफ्टी सेवन परसेंट का एनुअल रिटर्न दिया है। दोस्तों, SBI के इस स्कीम का नाम है SBI magnum children benefit fund investment plan. दोस्तों, mutualfund का पैसा शेयर मार्केट में इन्वेस्ट होता है और जो कंपनी के फंड मैनेजर होते हैं वो लोग mutualfund के पैसे अपने हिसाब से मैनेज करते हैं और हमारे जैसे mutualfund निवेशकों को एक अच्छा रिटर्न निकाल कर देते हैं। और आज के टाइम में शेयर मार्केट भी ऑल टाइम हाई पर है और आने वाले टाइम में ऊपर जाने की पूरी संभावना है। इसलिए अगर आप आज से एक अच्छे mutualfund में बैंक एफडी की तरह थोड़ा सा पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आने वाले टाइम में आप एक बड़े फंड तैयार कर सकते हैं। और इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है कि mutualfund रिस्की इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि mutualfund का पैसा शेयर मार्केट में निवेश होता है, जिससे कि आपके अपने पैसों पर उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। और रिस्कोमीटर के तहत स्कीम वेरी हाई रिस्क वाली कैटेगरी में आता है, इसलिए ध्यानपूर्वक पूरा नॉलेज के साथ ही अपने पैसों को इन्वेस्ट करें mutualfund में। दोस्तों, ये भी सच है कि अगर आपको एक अच्छा फंड बनाना है तो आपको थोड़ा बहुत तो रिस्क लेना ही पड़ेगा। दोस्तों, mutualfund में इन्वेस्ट करने के तीन ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि sip यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, lumpsum और एसडब्ल्यूपी। लेकिन आज हम lumpsum इन्वेस्टमेंट के ऊपर बात करेंगे, यानी कि एफडी की तरह ही एक बार आपको पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने हैं और उसके बाद आप यहाँ पर एक बड़ा फंड बना सकते हैं।
अब बात करें इस स्कीम के फंड साइज की, तो इस फंड का जो फंड साइज है वो दो हज़ार आठ सौ पचपन पॉइंट फाइव एट करोड़ का है, यानी कि हमारे जैसे लोगों ने मिलके इस फंड में ढाई हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। इस फंड की एनएवी प्राइस की बात करें तो यह इसकी जो प्राइस है एनएवी प्राइस वो चौवालीस रुपये उनतीस पैसे है। एनएवी का मतलब होता है नेट एसेट वैल्यू। दोस्तों, एनएवी किसी भी mutualfund का यूनिट प्राइस होता है। जब आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो इसकी प्राइस पर आपको यूनिट्स अलॉट किए जाते हैं। इस स्कीम में मिनिमम इन्वेस्टमेंट SIP के रूप में पाँच सौ रुपये से आप शुरुआत कर सकते हैं और lumpsum हम पाँच हज़ार रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं और lumpsum में मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं दी गई है, आप जितना चाहें उतना इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब इस फंड की एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो इस फंड का जो एक्सपेंस रेशियो है वो है zero point seven eight percent. Expense ratio किसी भी mutualfund का मैनेज करने का खर्चा होता है जो कंपनी आपसे चार्ज करती है। दोस्तों, इस mutualfund के टॉप होल्डिंग्स की बात करें तो इस कंपनी में Hatsun agro product, Muthoot finance limited, KPR mill limited, Bajaj housing finance, Shakti pumps and renew energy, ये सब इस फंड के टॉप होल्डिंग्स हैं। यह तो बात रही इस स्कीम की डिटेल की। अब दोस्तों, इस स्कीम ने ऑल टाइम हाई में चौवालीस पॉइंट फाइव सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन हम एक्सपेक्टेड रिटर्न इक्कीस परसेंट का मान लेते हैं कि अगर आने वाले टाइम में इक्कीस परसेंट का रिटर्न देती है और इस स्कीम में पचास हज़ार रुपये एक बार में जमा करके आपको एक करोड़ बावन लाख तक का फंड मिल सकता है। तो चलिए इसको हम कैलकुलेटर के माध्यम से समझते हैं और कैलकुलेट करके देखते हैं कैसे एक करोड़ बावन लाख तक मिल सकता है हमें।
तो दोस्तों, इस स्कीम में अगर आप पचास हज़ार रुपये एक बार lumpsum डाल के छोड़ देते हैं तो 21% एक्सपेक्टेड रिटर्न के हिसाब से 10 साल में जो एस्टिमेटेड रिटर्न बनेगा वो दो लाख छियासी हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये बनेंगे पचास हज़ार के ऊपर, और टोटल आपकी वैल्यू बनेगी वो तीन लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये। अब इस फंड को आप पंद्रह साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो यही फंड बढ़कर आपका एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा आठ लाख बाईस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये, और टोटल वैल्यू जो बनेगी बनेगी आपके पचास हज़ार ऐड करने के बाद वो आठ लाख बहत्तर हज़ार चार सौ सतहत्तर रुपये होगी। और अगर आप पचास हज़ार रुपये बीस साल के लिए इसी फंड में निवेश करके रहने देते हैं तो आपको जो एस्टिमेटेड रिटर्न मिलेगा वो बाईस लाख बारह हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये मिलेगा, और टोटल वैल्यू जो बनेगी वो बाईस लाख बासठ हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये होगी। और दोस्तों, अगर आप इसी फंड में पच्चीस साल के लिए बने रहते हैं तो पचास हज़ार रुपये आपने पच्चीस साल के लिए इन्वेस्ट करते हैं, वो अमाउंट अब बढ़ के अंठावन लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस रुपये हो जाएंगे। और टोटल वैल्यू की बात करें तो जिसमें पचास हज़ार ऐड होंगे आपके, तो वो टोटल वैल्यू होगा अंठावन लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ तैंतालीस रुपये। तो दोस्तों, अब देखते हैं कि पाँच साल इसी फंड में और बने रहते हैं, यानी कि तीस साल तक इस फंड में अगर हम इन्वेस्टेड रहते हैं तो देखते हैं इसका कितना रिटर्न आएगा। तो अगर हम तीस साल की बात करें तो जो एस्टिमेटेड रिटर्न आपका बनेगा वो एक करोड़ इक्यावन लाख चौहत्तर हज़ार बिरासी रुपये। टोटल वैल्यू की बात करें तो टोटल वैल्यू होगा एक करोड़ बावन लाख चौबीस हज़ार बिरासी रुपये। तो दोस्तों, अगर आप तीस साल के लिए इस फंड में निवेश करके छोड़ देते हैं, पचास हज़ार लगा के आप भूल जाते हैं, तो आपको तीस साल के बाद तकरीबन तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए तक का वैल्यू बन सकता है इस फंड में।
तो बात कर लेते हैं कि mutualfund में इन्वेस्टमेंट कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पिछले वीडियो में एक लोगों का कमेंट्स है कि mutualfund इन्वेस्टमेंट कैसे करें। तो mutualfund में इन्वेस्ट करने के तीन तरीके होते हैं, जैसे वेबसाइट के ज़रिए या ब्रोकर के थ्रू, या फिर तीसरा घर बैठे मोबाइल ऐप के ज़रिए भी आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। आज के टाइम में बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं जिसके थ्रू आप अपना केवाईसी करके इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे कि Zerodha app, Groww app, Upstox app, या फिर आप पेटीएम ऐप या फिर फ़ोनपे ऐप के थ्रू भी इन्वेस्टमेंट अपना स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, यह कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, जो भी आपको अच्छा लगे उसे डाउनलोड करके सिंपल केवाईसी करने के बाद आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको कोई ब्रोकरेज चार्ज भी नहीं देना होगा। अब दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। ऐसे इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद।